नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel the final touch पे। दोस्तों उम्मीद करता हूँ आप सब काफ़ी अच्छे होंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं BIS और ICMR assistant exam के लिए मैथ्स के क्वेश्चंस के। ठीक है दोस्तों, मैंने काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के लिए लेके आया हूँ मैं। आप वीडियो को अंत तक देखें, सारे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करना और पूरे क्वेश्चंस को देखना। ठीक है दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना, ताकि ऐसे वीडियो जब भी मैं ऐड करूं तो आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंत प्राप्त हो जाए। ठीक है दोस्तों, और बेल आइकन जरूर प्रेस कर लेना। ठीक है, और दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो उसको ज़रूर ज्वाइन कर लें। उसके लिए आपको टेलीग्राम पर जाना है और सिर्फ टाइप करना है at the rate the final touch. Okay, चलिए देखते हैं आज का हमारा पहला क्वेश्चन। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन को सबसे पहले वीडियो पॉज कीजिए, एक बार खुद से ट्राई कीजिए, उसके बाद उसका सोल्यूशन देखिए। ओके, चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या है। उम्मीद करता हूँ आपने सॉल्व कर लिया होगा। चलिए तो क्वेश्चन पहले पढ़ते हैं। A, B and C can individually complete a task in 24 days, 16 days and 32 days respectively. If A and C start the work and work for 6 days and left, then the number of days required by B to complete the remaining task is. मतलब ये बोल रहा है दोस्तों कि ए, बी और सी तीन लोग हैं जो कि अलग-अलग एक काम को 24, 16 और 32 दिनों में कर लेते हैं। यदि ए और सी काम को स्टार्ट करते हैं, ठीक है, और 6 दिन तक काम करते हैं, उसके बाद वो काम छोड़कर चले जाते हैं और बी अकेला उस काम को पूरा करता है, तो बचे हुआ जो काम है ना उसको पूरा करने में बी को कितने दिन लगेंगे। ठीक है दोस्तों, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैं इस क्वेश्चन के थ्रू आपको और भी चीज़ें बताऊंगा तो उसको समझिएगा। ठीक है, चलिए तो सबसे पहले हम हमको ये बताया गया है कि ए है, बी है और सी है। ए उस काम को 24 दिन में करता है, बी उस काम को 16 दिनों में करता है और सी उसी काम को 32 दिनों में करता है। ओके, सबसे पहला टास्क होगा हमारा कि टोटल वर्क निकाल लें। ठीक है दोस्तों, तो टोटल वर्क जो होता है इन तीनों का एलसीएम हो जाएगा। ठीक है, तो 24, 16 और 32 का अगर आप एलसीएम निकालेंगे दोस्तों तो वह हो जाएगा आपका, देखो 32 इंटू यहाँ 3 है, ठीक है, तो 96 हो जाएगा। ठीक है, 96 इसका एलसीएम हो जाएगा। कैसे मैंने निकाला आपको पता है। देखो सबसे पहले 2 का जो सबसे बड़ा पावर होता है क्या होता है, 5, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस हो जाएगा, तो यहाँ बत्तीस आ गया। और इस 24 में क्या है, तो एट इंटू थ्री है, तो यहाँ से एक थ्री उठा लिया। ठीक है, तो थर्टी टू इंटू थ्री कितना हो गया, 96। यही क्या है, टोटल वर्क हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूँ इतना क्लियर हो गया होगा आपको। अब देखिए टोटल वर्क 96 आ गया, तो एफिशिएंसी निकालेंगे ए की। एफिशिएंसी कैसे निकालेंगे, तो 96 अपॉन 24 कर लेंगे तो ए की एफिशिएंसी आ जाएगी, यानी total work upon total time बराबर एफिशिएंसी। ओके, तो एफिशिएंसी कितनी आ जाएगी, 96 अपॉन 24 करेंगे तो इसकी एफिशिएंसी आ जाएगी 4 यूनिट, यानी एक दिन में ए जो है 4 यूनिट काम करता है। वैसे अगर हम बी की निकालें तो 96 अपॉन 16 करेंगे तो 6 यूनिट आ जाएगा बी की एफिशिएंसी। वैसे ही अगर हम सी की एफिशिएंसी निकालें तो 96 अपॉन 32 करेंगे तो 3 यूनिट जो होगी सी की एफिशिएंसी आ जाएगी। ठीक है, यानी ए जो है एक दिन में चार यूनिट काम करेगा, बी एक दिन में छः यूनिट काम करेगा और सी एक दिन में तीन यूनिट काम करेगा। दोस्तों बोला यह गया है कि ए और सी काम को स्टार्ट करते हैं और छः दिन तक काम करते हैं, तो ए एक दिन में चार यूनिट करता है, बी एक सी एक दिन में तीन यूनिट करता है, तो ये दोनों मिलकर के एक दिन में कितना करेंगे, चार प्लस तीन सात यूनिट काम करेंगे, तो सात यूनिट काम एक दिन का हो गया। और ये कितने दिन तक काम करते हैं, छः दिन तक काम करते हैं, तो कुल मिलाकर कितना काम होगा इनके द्वारा, फोर्टी टू यूनिट, यानी बयालीस यूनिट काम ये लोग मिल करके छः दिन में कर लेंगे। तो बचा हुआ काम कितना है, नाइन्टी सिक्स माइनस फोर्टी टू, ये काम जो होगा जो बचा हुआ वर्क है, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा, छः में से दो गया चार और नौ में से चार जाएगा कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। क्लियर है। अब क्या होता है कि ए जो बी, ये बी जो है वह अकेले बचे हुए काम को पूरा करता है, ठीक है। बी जो है बचे हुए काम को अकेले पूरा करता है, तो 54 यूनिट काम को बी करता है। बी की एफिशिएंसी क्या है, सिक्स यूनिट, यानी वो एक दिन में सिक्स यूनिट काम करता है। तो 54 यूनिट काम करने में कितना दिन लगेगा उसको, 54 upon six, that is equal to six nine जा फिफ्टी फोर, नाइन डेज जो है कुल मिलाकर के उसको लगेंगे। ओके, यानी कि ऑप्शन नंबर वन जो हो जाएगा करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो यहाँ पे पूछा यही है कि बी बचे हुए काम को कितने दिनों में पूरा करेगा। अगर यही पूछता कि पूरा काम कितने दिनों में ख़त्म हो रहा है, तो नौ दिन ये और प्लस छः दिन इन्होंने ये काम किया है, तो नौ और छः पंद्रह हो जाता है। ठीक है, तो कुछ भी पूछा आप यहाँ से आराम से आंसर कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा क्वेश्चन, ये समझ में आ गया होगा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये आपका कंपाउंड इंटरेस्ट सिंपल इंटरेस्ट का सवाल है। दोस्तों इसमें बोला है कि certain sum amounts rupees two lakhs eighty thousand nine hundred in two years at six percent per annum interest compounded annually, the sum is, यानी कि एक पैसा दिया दिया गया है कि कुछ रुपया है जो कि छः परसेंट की दर से दो साल में अट्ठाईस हज़ार दो लाख अस्सी हज़ार नौ सौ रुपये हो जाता है। तो पूछ रहा है कि वो जो प्रिंसिपल है, मूलधन है, वह कितना होगा। ठीक है, तो मैंने आपको बताया है कि देखो मान लिया कि सौ रुपये क्या है, वह मूलधन सौ रुपये है। ठीक है, और अगर छः परसेंट का रेट होगा तो क्या होगा, पहले छः परसेंट फिर छः परसेंट, और जब कंपाउंड इंटरेस्ट होता है तो इस ब्याज पे भी ब्याज लगता है, यानी इस सिक्स पे भी सिक्स परसेंट ब्याज लगेगा, यानी छः का छः परसेंट कितना हो जाएगा, zero point three six percent, यानी कि कुल मिलाकर के जो ब्याज होगा कितना हो जाएगा, छः छः बारह और जीरो पॉइंट थ्री सिक्स, यानी कि ट्वेल्व पॉइंट थ्री सिक्स, यानी कि जो ब्याज हो जाएगा कुल मिलाकर के वह कितना होगा, प्रिंसिपल का ट्वेल्व पॉइंट थ्री सिक्स परसेंट। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब देखो, अब यहाँ से हम आगे पूरा सॉल्व नहीं करने वाले हैं, हम ऑप्शन देखेंगे सिर्फ। ठीक है, अगर हम ऑप्शन नंबर वन देखें तो ये कितना है, पाँच लाख पचास हज़ार रुपये। अब मुझे एक चीज़ बताओ कि पाँच लाख पचास हज़ार रुपये जो है, इस पर अगर हम बारह साढ़े बारह परसेंट का ब्याज, बारह दशमलव तीन छः परसेंट का ब्याज देंगे तो क्या ये दो लाख अस्सी हज़ार होगा? मतलब कुल मिलाकर के उतना बनेगा? नहीं बनेगा, तो ये तो पहले ही ख़त्म हो गया, ये हो ही नहीं सकता। ठीक है, यानी कि हमारा ऑप्शन नंबर वन कट हो गया। अब दूसरे की अगर हम बात करें तो दो लाख दिया हुआ है। ठीक है, दो लाख, दो लाख का अगर आप बारह परसेंट निकालो तो कितना हो जाएगा, बारह दूनी का चौबीस, चौबीस हज़ार हो जाएगा। ठीक है, और मान लो कि इसका एक परसेंट कितना होगा दो लाख का, तो दो लाख का दस परसेंट बीस हज़ार और एक परसेंट हो जाएगा दो हज़ार, है ना। यहाँ पे जीरो पॉइंट थ्री सिक्स ही लेना है, लेकिन मैंने ले लिया एक परसेंट, ठीक है। तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दो हज़ार, ठीक है। यानी कुल मिला के कितना हो जाएगा छब्बीस हज़ार। तो दो लाख में अगर आप छब्बीस हज़ार ऐड करोगे तो कितना आएगा, दो लाख में अगर आप छब्बीस हज़ार ऐड कर दोगे तो कितना होगा, दो लाख छब्बीस हज़ार आ जाएगा, ठीक है। मतलब कि ये भी आपका करेक्ट आंसर नहीं हो सकता। क्लियर है। अब हम देखते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, अ, अगले ऑप्शन की तरफ। देखो ये आपका पच्चीस हज़ार दिया गया है। अगर पच्चीस हज़ार दिया गया है, पच्चीस हज़ार का, पच्चीस हज़ार का twelve point three six percent, तो अगर इसका बारह परसेंट पहले निकालते हैं पच्चीस हज़ार का, पच्चीस हज़ार का बारह परसेंट, ठीक है। तो देखो पच्चीस हज़ार का दस परसेंट कितना होता है, पच्चीस हज़ार का दस परसेंट हो जाएगा पच्चीस, सॉरी यहाँ पे कितना दिया है, दो लाख पचास हज़ार दिया है, ठीक है, दो लाख पचास हज़ार दिया है। तो दो लाख पचास हज़ार का जो दस परसेंट हो जाएगा पच्चीस हज़ार हो जाएगा, और एक परसेंट कितना हो जाएगा पच्चीस सौ हो जाएगा, ठीक है। और पच्चीस सौ है एक परसेंट, तो हम यहाँ पे बारह परसेंट निकालते हैं, तो बारह परसेंट कितना हो जाएगा, जीरो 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 हो गया, बारह पंच साठ हासिल छः, और बारह दूनी चौबीस और छः तीस, ठीक है, यानी तीस हज़ार हो गया, ठीक है। यानी दो लाख पचास हज़ार पहले है और इसमें जो है तीस हज़ार जुड़ेगा, तो ये कितना हो जाएगा, दो लाख पचास हज़ार प्लस तीस हज़ार, दो लाख अस्सी हज़ार हो जाएगा, दो लाख अस्सी हज़ार हो गया, ठीक है। अभी zero point three six percent बचा हुआ है। तो दोस्तों अगर आप देखो तो जो इसका प्रिंसिपल जो अमाउंट बन रहा है, यानी कि जो मिश्र धन बन रहा है, उसके बराबर ये पहुंच गया पच्चीस हज़ार रुपये जो है। इस पर अगर हम बारह परसेंट का ही ब्याज देते हैं तो ये अट्ठाईस हज़ार हो गया, जो कि इसके करीब करीब पहुंच चुका है, ठीक है। यानी कि जो आपका आंसर होगा यही हो सकता है, ठीक है, क्योंकि पैंतीस हज़ार इससे काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो जाएगा तो ये भी नहीं हो सकता, ठीक है। ये तो इससे काफ़ी ज़्यादा ही हो जा रहा है, तो ये हो ही नहीं सकता, और ये कट गया पहले ही, और ये ऑप्शन नंबर टू बताया मैंने कैसे नहीं होगा, तो आपका ऑप्शन नंबर सी जो है ये करेक्ट आंसर होगा। तो ये अल्टरनेट मेथड है इसका, इस तरीके से आपको एग्जाम में ऑप्शन की मदद से क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है दोस्तों। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है और काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके एग्जाम के लिए, तो देखेंगे कैसे इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। दोस्तों इस क्वेश्चन को अगर हम पढ़ेंगे तो इसमें लिखा हुआ है कि a train X travelling at sixty kilometre per hour overtake another train Y 225 kilometre long, 225 kilometer long and completely passes it in 72 seconds. If the train had been going in opposite direction, they would have passed each other in 18 seconds. The length of X and Y in kilometer per hour of Y are respectively. देखो तो क्वेश्चन यही बोला है कि एक ट्रेन एक्स है जो कि 60 किलोमीटर प्रति घंटे के स्पीड से चल रही है और ओवरटेक करती है एक दूसरी ट्रेन वाई को जो कि 225 मीटर लॉन्ग है और उसको पूरे तरीके से पार कर लेती है 72 सेकंड में। अगर दोनों ऑपोजिट डायरेक्शन में यानी कि विपरीत दिशाओं में चल रही होती तो फिर क्या होता है कि जो ट्रेन है वह एक दूसरे को 18 सेकंड में क्रॉस कर लेती हैं, ठीक है। ट्रेन एक्स की लंबाई जो है मान लो दिया हुआ है कितना एक्स है, और जो इस जो ट्रेन दूसरी वाली है उसका स्पीड वाई किलोमीटर प्रति घंटे दिया है, तो एक्स और वाई की वैल्यू पूछी जा रही है आपसे, ठीक है दोस्तों। इसको करने का दो दो तरीके हैं, मैं आपको दोनों बताता हूँ, ठीक है। कैलकुलेशन आप कर लेना एक बार, मैं मैं बता देता हूँ तरीका क्या है। देखो सबसे पहले आप ये करोगे कि देखो मैं कॉन्सेप्ट एक बताता हूँ, उसको समझ लो। देखो अगर कोई दो ट्रेनें हैं, है ना, मान लो ये एक ट्रेन है, ये एक ट्रेन है और एक दूसरी ट्रेन ये है, ठीक है। अगर ये एक दूसरे को क्रॉस करती है ना, तो ये इसकी लंबाई अगर मान लो x है और इसकी लंबाई अगर y है, तो ये पूरी जो दूरी तय करेंगी x प्लस वाई करेंगे, ठीक है। पूरी दूरी क्या करेंगी, x प्लस वाई तय करेंगी, ठीक है। उसके बाद दूसरी बात कि अगर मान लो इसका स्पीड s1 है और इसका स्पीड s2 है, और ये अगर एक ही दिशा में चल रही हैं तो इनकी जो रिलेटिव स्पीड होगी, एक ही दिशा में चल रही हैं, रिलेटिव स्पीड जो हो जाएगी s1 माइनस एस टू हो जाएगी। मान लो कि s1 is greater than s two, ठीक है। और अगर ये विपरीत दिशाओं में यानी ऑपोजिट डायरेक्शन में चल रही हैं, then their relative speed will be S one plus S two, यानी उनका स्पीड क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा। तो ये दो तीन चीज़ें जो मैंने बताया अभी आपको, इसको याद रखना है। अब हम क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ दिया है कि एक एक ट्रेन का स्पीड कितना है, 60 किलोमीटर प्रति घंटे है, ठीक है। और जब ये एक ही दिशा में चलती हैं और दूसरे वाले का स्पीड कितना है, वाई किलोमीटर प्रति घंटा, ठीक है। जब एक ही दिशा में जाएंगी तो स्पीड क्या हो जाएगा इनका, माइनस हो जाएगा, यानी 60 माइनस वाई है ना, और ये किलोमीटर प्रति घंटे में है तो इसको हम मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट कर लेंगे। क्यों? क्योंकि जो लेंथ और टाइम दिया है मीटर पर सेकंड में दिया है, तो जब भी किलोमीटर प्रति घंटे में स्पीड हो तो उसको मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए फाइव बाई एटीन से क्या करते हैं, उसको मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो five by eighteen is equal to, देखो पहले वाले दूसरे वाले ट्रेन की लेंथ कितनी है, तो 225 मीटर प्लस दूसरे वाले की लेंथ हम मान लेते हैं क्या है, एक्स दिया हुआ है क्वेश्चन में, तो ये एक्स है, ठीक है। और जो टाइम लगता है वो लगता है 72 सेकेंड, ओके। तो ये हो गया पहला इक्वेशन। जो दूसरा इक्वेशन बनेगा, जब ये एक दूसरे की ओर चल रही है तो इनका स्पीड क्या हो जाएगा, जुड़ जाएगा, यानी 60 प्लस वाई एंड यहाँ हो जाएगा into five by eighteen that is equal to two twenty five plus x upon eighteen हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। तो यहाँ से आप इन दोनों इक्वेशन को सॉल्व कर लेंगे और आपका आंसर आ जाएगा। लेकिन दोस्तों मैं आपको एक इसका अल्टरनेट तरीका बताता हूँ, आप उस तरीके से करोगे काफ़ी जल्दी आंसर आएगा। देखो ये ऑप्शन दिए हुए हैं चारों, इसमें क्या है, इन दोनों को आप सॉल्व करके एक बार आंसर ला लेना, ठीक है। यहाँ पे जो दिए हुए हैं ऑप्शन चारों दिए हुए हैं, हम पहला ऑप्शन उठा लेते हैं। मतलब क्या कि जो ट्रेन की लेंथ है कितनी, पहले वाले ट्रेन की लेंथ जो एक्स है 255 मीटर है, ठीक है, और उसका जो स्पीड है वह कितना है दूसरे वाले ट्रेन की 36 किलोमीटर प्रति घंटे है, ठीक है। तो हम क्या करें कि यहाँ पे y की वैल्यू और यहाँ पे x की वैल्यू रखेंगे तो ये दोनों साइड बराबर आने चाहिए। अगर बराबर आ गए तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो पहले हम पहले ऑप्शन को उठाकर चेक करते हैं।
तो 60 और ये स्पीड कितना है, y की वैल्यू कितनी है, 36 है। 60 माइनस थर्टी सिक्स करेंगे कितना बचेगा, 24 बचेगा, ठीक है, 24, okay, into five by eighteen is equal to two twenty five plus two fifty, two fifty five, two twenty five plus two fifty five होगा ना, क्योंकि x की जो वैल्यू दी गई है यहाँ पे ऑप्शन में क्या है, 255 है। इसको अगर हम जोड़ लेंगे ये जीरो हो जाएगा, पाँच दो सात और एक आठ हो जाएगा और दो दो चार, चार सौ अस्सी मीटर हो गया, ठीक है। तो यहाँ हो जाएगा 480 मीटर अपॉन 72 सेकेंड, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो 18 चौक कितना हो जाता है, 72, और इसको सॉल्व करेंगे तो चार एकम चार, चार दूनी आठ, एक सौ बीस आ गया, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो चौबीस पचे कितना हो जाएगा, 120, यानी 120 is equal to 120 आ गया। मतलब कि ऑप्शन नंबर 1 क्या है आपका करेक्ट आंसर होगा। आगे आप चेक करने की ज़रूरत ही नहीं, क्योंकि आगे आप चेक करोगे तो आप ये जो इक्वेशन है उसको सेटिस्फाई नहीं करेगा, ठीक है दोस्तों। तो ये तरीका होता है ऐसे क्वेश्चंस को सॉल्व करने का। उम्मीद करता हूँ आपको क्लियर हो चुका होगा, ठीक है। तो आप इन इक्वेशन को सॉल्व करके इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लो, या फिर आप इस मेथड से क्वेश्चन को सॉल्व कर लो। Option number one is the correct answer. Okay, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, देखते हैं अगले क्वेश्चन में क्या है। दोस्तों इस क्वेश्चन में बोला है कि प्रणव वॉक्ड एट 5 किलोमीटर प्रति घंटे for certain part of journey and then he took an auto for the remaining part of the journey travelling at 25 kilometre प्रति घंटे। If he took 10 hour for the entire journey, what part of the journey did he travel by auto if the average speed of the entire journey be 17 kilometre प्रति घंटे। मतलब दोस्तों इसमें दिया गया है कि प्रणव जो है वह एक हिस्सा जो होता है 5 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चलता है, दूसरा हिस्सा जो होता है 25 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चलता है, और जो उसका एवरेज स्पीड है वो 17 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड है, ठीक है। तो वहाँ पर जो पूछा जा रहा है कि वह जो है क्या बोला है कि what part of the journey did he travel by auto, ठीक है। ऑटो से वो 25 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चल रहा है और जब वो पैदल चलता है तो 5 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चल रहा है। तो दोस्तों इसको हम एलिगेशन से करेंगे, काफ़ी आराम से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। देखो ये हो गया उसका पैदल चलने वाला है ना, ये वॉकिंग, और ये मान लो कि ऑटो हो गया। ऑटो से कितना चलता है, 25 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से चलता है, और जो एवरेज स्पीड दिया है कितना दिया हुआ है, 17 किलोमीटर प्रति घंटे, ठीक है। एलिगेशन का साइन लगा दिया। तो यहाँ जो रेशियो आएगा ना वो टाइम का रेशियो आएगा, ठीक है, आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ 25 में से 17 माइनस करेंगे कितना आ जाएगा, 17 माइनस करेंगे तो 8 आ जाएगा, और यहाँ सात सत्रह में से 5 माइनस करेंगे कितना आ जाएगा, 12 आ जाएगा। तो जो टाइम का रेशियो आया ये आ गया चार दूनी आठ और चार तिहाई बारह, ठीक है। यानी यहाँ 2 यूनिट टाइम और यहाँ 3 यूनिट टाइम, कुल मिला के कितना टाइम लगता है, 5 यूनिट, ठीक है। और ये 5 यूनिट बराबर है किसके, तो टेन आर के, यानी कुल मिलाकर उसको कितना लगता है एंटायर जर्नी में, 10 घंटे का टाइम लगता है। तो 5 unit is equal to ten hour, तो 1 यूनिट इज इक्वल टू हो जाएगा टू आवर. तो पूछा है कि, कि पैदल कितने दूर चलता है, अगर पूछा होता तो वो आ जाता two into two, two into two करे तो 4 आवर आ जाता। और पूछा है, पूछता अगर कि वह ऑटो से कितना, कितने घंटे चलता है, तो थ्री इंटू टू कर देते तो सिक्स आवर आ जाता, छः घंटे आ जाता, ठीक है। तो ये पैदल चार घंटे चलता है और ऑटो से छः घंटे चलता है। अब पूछा क्या है क्वेश्चन में एक्चुअल इसने कि वह ऑटो से कितना दूर चलता है, ठीक है। तो ऑटो से जो स्पीड है उसकी पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटे है और जो चलता है वो छः घंटे चलता है, ठीक है। पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से वह छः घंटे चलता है, तो कुल दूरी जो तय करेगा कितना हो जाएगा, तो twenty five into six that is equal to one fifty kilometre. पच्चीस छक्के एक सौ पचास होता है, यानी ऑप्शन नंबर थर्ड आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। आपसे अगर पूछता कि यह ऑटो से वॉक करके कितना दूर चला है, तो वॉक में इसकी स्पीड कितनी है, जब वो टहलते हुए चलता है तो पाँच किलोमीटर प्रति घंटे की है, और कितनी देर चलता है, दो घंटे, कितना चार घंटे चलता है, तो फाइव इंटू फोर कर देते ट्वेंटी ट्वेंटी किलोमीटर क्या होता, वह पैदल चलता है, ठीक है। तो आपसे कुछ भी पूछे आप यहाँ से निकाल सकते हो। यहाँ हमने टाइम निकाल लिया, कितना कितना टाइम चला है, उसके बाद डिस्टेंस भी हम यहाँ आराम से निकाल लेंगे एलिगेशन मेथड से, ठीक है। जब भी दो स्पीड दिया हो, उनके बीच का एवरेज स्पीड दिया हो, तो आप एलिगेशन मेथड का इस्तेमाल करें क्वेश्चन में, आराम से क्वेश्चन बनते हैं, ठीक है। तो देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन ये रिपीट हो गया क्वेश्चन दोस्तों। तो आज के लिए इतने ही क्वेश्चन थे दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो दोस्तों, वीडियो को लाइक ज़रूर करना, और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, और दोस्तों अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर जरूर करना, ठीक है। तो मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक पढ़ते रहें, आगे बढ़ते रहें। जय हिंद।